मैं Rahul Singh. आज मैं बात करूंगा सोशल मीडिया पे उस वीडियो के बारे में जो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है और वीडियो है rajan pandit का, जिसमें वो पानी पीते नज़र आ रहे हैं और अपने दोस्तों के साथ मस्ती के मूड में गाली गलौज भी कर रहा है और पीछे से होली का गाना बज रहा है। मतलब देखने में ऐसा लग रहा है कि होली के टाइम में दोस्तों के साथ गाली गलौज या मस्ती, जो भी अपना मस्ती के फुल मस्ती के मूड में है। लेकिन उस वीडियो को वायरल करने का nisha पांडे का मकसद क्या है? क्या उसने उस वीडियो में nisha pandey को नाम लेकर कोई गाली गलौज किया, या किसी सेलिब्रिटी, कोई एक्टर, डायरेक्टर या कोई राजनेता या कोई ऐसा सम्मानित व्यक्ति जिसके बारे में उसने गाली गलौज किया हो या अभद्र भाषा का प्रयोग किया हो? वो ऐसा देखने में वीडियो में कुछ नहीं है। मतलब साफ जाहिर है कि ये वीडियो वायरल किया गया है rajan pandit को बदनाम करने के लिए, जो कि मेरे समझ से कहीं सही नहीं है। और rajan pandit को तो पहले ही बदनाम nisha pandey द्वारा किया जा रहा है, टारगेट किया जा रहा है। आप देख ही रहे हैं कि अपने आठ महीने के बच्ची को लेके कि भाई rajan pandit हमको धोखा दिया है, मेरा शारीरिक, मानसिक, आर्थिक शोषण किया है और मारपीट किया है, पैसा भी लिया है। ये सब सोशल मीडिया पे आके बहुत सारी बातें बताई हैं। लेकिन भाई सोशल मीडिया के सामने आप बता रही हैं तो जनता इतना मूर्ख नहीं है, जनता एकदम स्वस्थ दिमाग की जनता है। वो सोचने समझने की क्षमता रखती है कि आप क्या बताना चाह रहे हैं, क्या समझाना चाह रहे हैं और क्या छुपाना चाह रहे हैं। ये सही बातें जनता खूब बखूबी समझती है। इसमें बस यही बात है कि आप कोई सबूत जो है जनता के सामने नहीं रख रही हैं। सोशल मीडिया पे आप इल्ज़ाम तो लगा रही हैं, लेकिन उसका कोई सबूत आप सोशल मीडिया पे पेश नहीं कर रही हैं। इंटरव्यू में आप बोलती हैं कि भाई मैं सबूत जनता के सामने क्यों रखूं, मैं थाना में दे रही हूँ, कोर्ट में दे रही हूँ। तो ना अभी तक कोई थाना या कोर्ट ही उसका जुर्म साबित कर पाया है। ये तो हमारा अपना समझ है, आप लोगों का क्या समझ है और इस वीडियो को देखने के बाद क्या आप लोग समझ पा रहे हैं कि क्या किस मकसद से वीडियो वायरल किया गया है, इसका कमेंट में कमेंट करके जवाब जरूर बताइएगा। तब तक के लिए जय बिहार, जय चंपारण।